भारत एक ऐसा देश है जिसका इतिहास विविधता से भरा हुआ है। विश्व की प्राचीनतम सभ्यता से उसके विकास का ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, तो वही प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत के धरोहर से हम समकालीन वैज्ञानिक विकास की झलक देख सकते हैं। हमारी धरोहर हमारा गौरव है और ये हमारे इतिहास के ज्ञान को मजबूत करते हैं। हमारी कला जो संस्कृति की आधारशिला भी हमारी विरासत स्थल ही है। ये धरोहरें हमें विज्ञान और तकनीक से भी रूबरू कराती हैं। ये मनुष्यों तथा प्रकृति के मध्य जटिल संबंधों को भी दिखाती है। दोस्तों नमस्कार, मैं दीपांकर, gyan infinity में आपका स्वागत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यूनेस्को जो संयुक्त राष्ट्र की शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक निकाय है, इसका कार्य शिक्षा, प्रकृति तथा समाज विज्ञान, संस्कृति तथा संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बनाए रखना और संपूर्ण विश्व को शिक्षा के माध्यम से बढ़ाना है। इस संस्था का गठन सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुआ था। इसका मुख्यालय पेरिस, फ्रांस में है। यूनेस्को ने भारत में सैंतीस विश्व धरोहर स्थल घोषित किए हैं। अजंता की गुफाएं। भारत के महाराष्ट्र राज्य औरंगाबाद जिले के अजंता की गुफाओं को उन्नीस सौ तिरासी के वर्ष में यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल के रूप में जोड़ा गया था। अजंता की गुफाओं में चट्टानों की बनी करीब तीस बौद्ध गुफा स्मारक है। आप इन गुफाओं पर प्राचीन चित्र और मूर्तियां पा सकते हैं जो सबसे पुराने भारतीय कला रूपों का वर्णन करती हैं। एलोरा की गुफाएं। एलोरा भारत के महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले के उनतीस किलोमीटर उत्तर पश्चिम में विश्व स्थित एक पुरातात्विक स्थल है। एलोरा की गुफाएं दुनिया में सबसे बड़ी रॉक कट मठ है। एलोरा में चौंतीस गुफाएं हैं। आप इन गुफाओं पर कुछ प्राचीन कला वृत्ति पा सकते हैं, जिसमें प्राचीनतम बौद्ध धर्म का वर्णन है। इसी में प्रसिद्ध कैलाश मंदिर गुफा भी है। यूनेस्को द्वारा इसे उन्नीस सौ तिरासी में विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। सूर्य मंदिर कोणार्क। भारत की विरासत में वास्तुकला का चमत्कार कोणार्क का सूर्य मंदिर, आमतौर पर जिसे कोणार्क नाम से जाना जाता है, यह भारत के ओडिशा में स्थित है। इसे राजा नरसिंह देव प्रथम ने बारह सौ पचपन ईस्वी के दौरान निर्माण कराया था। आप इस मंदिर में कुछ विशाल रथ, पत्थर के पहिए, खंभे और पत्थर की कड़ी दीवारें देख सकते हैं। उन्नीस सौ चौरासी में इसे मंदिर को विश्व धरोहर स्थल के रूप में शामिल किया गया था। ताजमहल। आगरा का ताजमहल विश्व प्रसिद्ध आठ अजूबों में गिना जाता है। उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में यमुना तट पर बना ताजमहल उन्नीस सौ तिरासी में विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया था। मुगल बादशाह शाहजहां द्वारा सत्रह हेक्टेयर जमीन पर बनवाए गए ताजमहल का निर्माण कार्य सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में शुरू हुआ था और यह सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी में बनकर पूरा हुआ। ताजमहल को बाईस हजार लोगों ने मिलकर बनाया था।
आगरा का किला। आगरा किला आगरा शहर में स्थित है। इस किले को आगरा का लाल किला भी कहा जाता है। यह एक ऐतिहासिक किला है जहां पंद्रह सौ तीस ईस्वी में हुमायूं की ताजपोशी हुई थी और बाबर पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत की पहली लड़ाई के बाद इस स्थान पर रहा था। पंद्रह सौ अंठावन में अकबर इस स्थान पर रहा और उसने इस किले को बनवाया और इतिहासकार अबू फजल के अनुसार अकबर के आने से पहले इस किले को बादलगढ़ के नाम से जाना जाता था, जो कि खंडहर हो गया था। अकबर ने इस किले का पुनर्निर्माण करवाया और इसे लाल रेत के पत्थरों से भर दिया। इसे यूनेस्को ने वर्ष उन्नीस सौ तिरासी को vishv dharohar घोषित किया था। एलीफेंटा की गुफाएं। एलीफेंटा की गुफाएं महाराष्ट्र में एलीफेंटा द्वीप में स्थित मूर्तिकला गुफाओं की एक श्रृंखला है। यह स्थल अरब सागर की बाह पर स्थित है और इन गुफाओं को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में कुछ हिंदू गुफाएं हैं, दूसरे भाग में दो प्रमुख बौद्ध गुफाएं हैं। इन गुफाओं को मूल रूप से कुछ प्राचीन मूर्तियों के साथ बनाया गया है और ये गुफाएं भगवान शिव को समर्पित हैं। इन गुफाओं को ठोस बेसाल्ट से बनाया गया है और इन गुफाओं को पांचवीं और आठवीं शताब्दी के बीच बनाया गया था। इसे वर्ष उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को ने vishv dharohar स्थल घोषित किया था। हम्पी में स्मारकों का समूह। हम्पी सादगी और भव्यता के रूप में प्रसिद्ध है। हम्पी में स्मारकों के समूह में अंतिम महान हिंदू साम्राज्य विजयनगर की राजधानी के अवशेष प्राप्त होते हैं। यहाँ हेमकूटा पहाड़ी पर सबसे पुराना जैन मंदिर और दो देवी मंदिर अन्य प्राचीनतम संरचनाओं के साथ स्थित है। हम्पी को उन्नीस सौ छियासी में यूनेस्को द्वारा vishv dharohar घोषित किया गया था। यह स्थान भारत के कर्नाटक प्रांत में स्थित है। महाबलीपुरम के स्मारकों का समूह। महाबलीपुरम में स्मारकों का समूह कांचीपुरम जिले तमिलनाडु में स्थित है। यह स्थान चेन्नई के पास स्थित है। आप यहाँ पर महाभारत कालीन प्रसिद्ध पांडवों के पांच रथों के स्मारक को देख सकते हैं। यहाँ पर कई गुफा मंदिर भी है। यहाँ एक भव्य सौर मंदिर भी है। ऐतिहासिक तथ्यों के अनुसार इन स्मारकों को सातवीं शताब्दी के दौरान पल्लव राजवंश द्वारा बनाया गया था। इसे वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को द्वारा vishv dharohar स्थल घोषित किया गया था। गोवा के चर्च और आश्रम कॉन्वेंट। भारत के पश्चिमी तट पर स्थित इस गोवा प्रांत के वेलवा, जिसे गोवा का पुराना नाम कहा जाता है, गोवा के चर्च और आश्रम पुर्तगाली शासन के युग से मौजूद है। वर्ष उन्नीस सौ छियासी में यूनेस्को ने इसे vishv dharohar के सूची में शामिल किया था। फतेहपुर सीकरी। पंद्रह सौ उनहत्तर में मुगल सम्राट अकबर ने उत्तर प्रदेश के आगरा के पास फतेहपुर सीकरी में अपनी राजधानी बनाई थी। इसे पंद्रह सौ इकहत्तर से पंद्रह सौ पचासी के दौरान मुगल सम्राट की राजधानी के रूप में भी जाना जाता था। आपको यहाँ बुलंद दरवाजा के नाम का प्रसिद्ध गेट भी मिलेगा। वर्ष उन्नीस सौ छियासी में इसे यूनेस्को ने vishv dharohar के रूप में घोषित किया था।
महान चोल मंदिर। महान चोल मंदिरों का निर्माण चोल साम्राज्य के राजाओं द्वारा करवाया गया था। यह पूरे दक्षिण भारत और पड़ोसी द्वीपों में बना हुआ है। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को द्वारा इसे विश्व धरोहर घोषित किया गया था। पत्तदकल के स्मारकों का समूह। कर्नाटक में पत्तदकल उदारक कला उत्कृष्ट नमूना है। इसका निर्माण चालुक्य वंश के दौरान सातवीं और आठवीं शताब्दी में कराया गया था। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर घोषित किया गया था। दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।